Hello everybody, you are most welcome. आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। आज हम एक बार फिर से उपस्थित हुए हैं Important Objective Question सीरीज के नेक्स्ट पार्ट को लेकर के। आज हम एक बार फिर से ASRB NET 2021 के मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं, जिसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि Agriculture Extension के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये हमारा सोशल मीडिया हैंडल है। यदि आपकी कोई क्वेरी है या आप हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप अवश्य ज्वाइन कर लें ताकि जो पीडीएफ इस वीडियो की प्रोवाइड कराई जाएगी आप वहां से डाउनलोड कर सकें। आइए स्टार्ट करते हैं। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। Question number one is agricultural knowledge information system AKIS of ICAR is managed by. ICAR के AKIS को किसके द्वारा प्रबंधित किया जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is ATIC, option B is AKMU, option C is IARI and option D is manage, M A N A G E, manage. So the right option is option B AKMU। AKMU इसके फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चरल नॉलेज मैनेजमेंट यूनिट है, जो कि AKIS अर्थात एग्रीकल्चरल नॉलेज इंफॉर्मेशन सिस्टम को क्या करती है, मैनेज करती है, यानी प्रबंधित करती है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। Which का article in constitution of India is related to gender equality, अर्थात भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद लैंगिक समानता से संबंधित है? तो बात करते हैं ऑप्शंस की। Option A is article 18, option B is article 11, option C is article 14, option D is article 21। So the right option is option C, article 14 है, जिसमें इक्वालिटी के बारे में बात की गई है। तो इसे हम कह सकते हैं कि भारत के संविधान में जो अनुच्छेद है जो कि लैंगिक समानता से संबंधित है तो वो आर्टिकल 14 है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number 3, adoption of innovation follow bell shaped curve developed by. नवाचार को अधिग्रहित करने के संबंध में घंटी के आकार का जो वक्र है वो किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is J P Liggins, option B is R Chambers, option C is F Giddings and option D is E M Rogers. So the right answer is option D, E M Rogers.
जिन्होंने कि नवाचार के ऊपर डिफ्यूजन ऑफ इनोवेशन नाम की एक बुक भी लिखी हुई है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। Stimulus response model of communication was given by, अर्थात संचार का उत्तेजना प्रतिक्रिया मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? सो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is Shannon and Weaver, option B is Wessely and McClelland, option C is Harold D Lasswell and option D is J P Liggins. So the right answer is option C, Harold D Lasswell. Harold D Lasswell ने जो मॉडल दिया था Communication का, उसी मॉडल को हम स्टिमुलस रिस्पॉन्स मॉडल अर्थात उत्तेजना प्रतिक्रिया मॉडल के नाम से जानते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। Question number five is second phase of training is, अर्थात प्रशिक्षण का दूसरा चरण क्या है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is design, option B is analysis, option C is development and option D is implementation. So the right answer is option A design, अर्थात रूपरेखा कह सकते हैं डिजाइन को, योजना भी कह सकते हैं हम। और ये हमारा फाइव स्टेप्स का मॉडल है। फाइव स्टेप के मॉडल को जिसे कि हम A D D I E, जिसमें फर्स्ट होगा आपका एनालिसिस, सेकंड है आपका डिजाइन, थर्ड है आपका डेवलपमेंट, फोर्थ है आपका इम्प्लीमेंटेशन और फिफ्थ है आपका इवेल्युएशन। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number six is Ganga Kalyan Yojana is related to provide irrigation facilities to. Ganga Kalyan Yojana द्वारा सिंचाई की सुविधा प्रदान करने से संबंधित। ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is large farmers, option B is medium farmers, option C is small farmers and option D is small and marginal farmers. So the right option is option D small and marginal farmers, अर्थात छोटे एवं सीमांत किसानों को गंगा कल्याण योजना के द्वारा जो सिंचाई सुविधा है वो प्रदान की जाती है। फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में गंगा कल्याण योजना को प्रारंभ किया गया था, जिसके अंतर्गत क्या है कि जो छोटे किसान होते हैं और जो सीमांत किसान होते हैं उनको सिंचाई की जो सुविधा है वो प्रदान की जाती है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की।
E course of ICAR e learning developed under which programme. तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is NATP, option B is IRDP, option C is NAIP and option D is SREP. So the right answer is option C NAIP. Option C is the right answer. NAIP की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो नेशनल एग्रीकल्चरल इनोवेशन जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के अंडर में आईसीआर के द्वारा ई लर्निंग का जो ई कोर्स है वो चलाया जा रहा है, वो विकसित किया गया था। और इस ई कोर्स के पोर्टल की अगर हम बात करें कि कौन सा पोर्टल है तो उसे हम कहते हैं ई कृषि शिक्षा, कृषि शिक्षा, ई कृषि शिक्षा के नाम से ये पोर्टल आईसीआर के द्वारा चलाया जा रहा है, जिस पर ई कोर्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, प्रदान किए जा रहे हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। Barlow model of communication contains, अर्थात संचार के बर्लो मॉडल में शामिल हैं। कर लेते हैं ऑप्शंस की। ऑप्शन ए इज फीडबैक अर्थात प्रतिक्रिया, ऑप्शन बी इज नॉइज अर्थात ध्वनि, option C is encoding and decoding अर्थात कूटलेखन तथा कूटानुवाद, and option D is none of the above, इनमें से कोई नहीं। So the right answer is option C encoding and decoding both अर्थात कूटलेखन तथा कूटानुवाद। अगर हम इसके सारे एलिमेंट्स के बारे में बात कर लें तो फर्स्ट एलिमेंट है Communication सोर्स, सेकंड जो एलिमेंट है वो क्या है एनकोडर, थर्ड जो एलिमेंट है वो है मैसेज, फोर्थ एलिमेंट है चैनल, फिफ्थ है आपका डिकोडर एंड सिक्स है आपका रिसीवर। तो ये आपका मॉडल है बर्लो का, जिसके अंदर सिक्स एलिमेंट्स हैं जो कि 1960 में बर्लो के द्वारा, 1960 में बर्लो के द्वारा दिया गया था। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। Agmark net gives information about, तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is latest technology in agriculture, अर्थात कृषि के क्षेत्र में जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ रही है उनके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। Option B is price of commodities, यानी वस्तुओं का जो मूल्य है उसके बारे में बात कर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। Option C is soil status, अर्थात भूमि का जो स्तर है उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। या ऑप्शन डी एनिमल हस्बेंड्री, अर्थात पशुओं के पालन के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। तो so the right option is option B price of commodities, अर्थात जो उत्पाद हैं आपके उनके जो प्राइस है, मूल्य हैं, उनके बारे में एग मार्क नेट जो है वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है, अर्थात सूचना को प्रदान करता है। अगर हम बात करें कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर, इसके बारे में कौन इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है, तो उसे हम कहते हैं विस्तार नेट, जो विस्तार नेट के नाम से है। ये विस्तार नेट क्या करता है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर अर्थात कृषि के क्षेत्र में जो अत्याधुनिक तकनीकी आ रही हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाती है। सॉइल स्टेटस के बारे में अगर हम बात करें तो ARISNet, A R I S N E T, ARISNet जो है वो आपको सॉइल स्टेटस के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। अगर हम एनिमल हस्बेंड्री के बारे में बात करें तो AgriSnet, A G R I S N E T, animal husbandry अर्थात पशुपालन से संबंधित जो इन्फॉर्मेशंस हैं, जो सूचनाएं हैं, उसके बारे में एग्रीजनेट जो है वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। और प्राइस ऑफ कमोडिटीज़ की अगर हम बात करें अर्थात उत्पादों का जो मूल्य है उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है वो क्या है, एगमार्क नेट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। Question number ten is oral defamation is also known as. Option देख लेते हैं। Option A is libel, option B is slander, option C is both and option D is none of the above. So the right answer is option C अर्थात बोथ। ओरल की अगर हम बात कर लें तो ओरल में आपके दो चीज़ें आती हैं, एक आता है आपका स्पोकन अर्थात बोलकर एंड एक आता है आपका रिटन। सो अगर हम बात करें कि लाइबल, तो लाइबल क्या है, रिटन डिफेमेशन कहलाता है, और जो स्लैंडर है वो आपका स्पोकन अर्थात बोल करके जो वर्ड दिया जाता है डिफेमेशन है, जो मानहानि करी जाती है, कर जा रही है या निंदा की जा रही है या बेइज्जती की जा रही है या किसी का अपयश को फैलाया जा रहा है, यदि हम बोलकर करते हैं तो उसे कहेंगे स्लेंडर, और यदि हम लिख कर कर रहे हैं तो उसे बोलेंगे लाइबर, लाइबल, और इन दोनों को ही हम क्या कहेंगे, ओरल। ठीक है, ओरल के अंदर ही ये दो पार्ट आते हैं, कौन कौन से, रिटन और लिखित में, और स्पोकन अर्थात मौखिक। ठीक है, तो दोनों के दोनों ही आपके ओरल डिफेमेशन के पार्ट हैं, तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि बोथ अर्थात option C is the right answer. बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। Question number eleven is in Kisan call centre K C C is level second who reply to farmers. Option देख लेते हैं। Option A is agriculture graduate, Option B is subject matter specialist, option C nodal office and option D is none of these. So the right answer is option B subject matter specialists जो हैं वो लेवल सेकंड के कहते हैं अधिकारी हैं जो कि फार्मर्स को रिप्लाई करते हैं। जब फर्स्ट लेवल पर उसका निदान नहीं किया जा सकता है, सॉल्यूशन नहीं किया जाता है, तब उस चीज़ को लेवल सेकंड अर्थात, अ, लेवल सेकंड पर भेजा जाता है ताकि उसका जो रिप्लाई है वो दिया जा सके। और वो किसे दिया जाता है? सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट को। अगर हम केसीसी की बात करें तो केसीसी में लेवल फर्स्ट पर कौन आता है? एग्रीकल्चरल ग्रेजुएट्स होते हैं जो कि लोकल लैंग्वेज में जो इन्फॉर्मेशन है या जो क्वेरीज हैं फार्मर्स की उनको क्लियर करते हैं। और जब उनके द्वारा कोई क्वेरी क्लियर नहीं की जा सकती है, उनको रिप्लाई नहीं दिया जा, जा सकता है, यानी फार्मर को अगर सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा है तो वो जो क्वेरीज हैं वो कहाँ भेजी जाती है? लेवल सेकंड पर। तो लेवल सेकंड पर कौन करेगा उसको सॉल्व? Subject matter specialist. इसके बाद अगर मान लीजिए कि लेवल सेकंड पर भी फार्मर की क्वेरीज क्लियर नहीं हो पा रही है, वो सेटिस्फाई नहीं हो पा रहा है, तब उस क्वेरी को भेजा जाता है नोडल ऑफिस में। और नोडल ऑफिसर्स, ऑफिस के द्वारा उसके अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनके द्वारा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड, प्रोवाइड कराई जाएगी और इसे हम कहेंगे लेवल थर्ड। तो ये जो प्रोग्राम है या किसान कॉल सेंटर्स हैं, ये ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा लॉन्च किया गया था जनवरी 21, 2004, यानी कि 21 जनवरी 2004 में किसान कॉल सेंटर को स्टार्ट किया गया था। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। आत्मा बॉडी चेयर्ड बाय, आत्मा अर्थात एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करती है, उसको चेयर्ड किसके द्वारा किया जाता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is CEO, chief executive officer, option B is DM district magistrate, option C SMS subject matter specialist, option D DD अर्थात डिप्टी डायरेक्टर। तो अगर हम चेयर्ड की बात कर रहे हैं तो chaired option A is the right answer, अर्थात सीईओ जो है उसके द्वारा चेयर्ड है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो होता है वो आत्मा बॉडी को, अ, देखता है मूल रूप से। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। National institute for entrepreneurship and small business development N I E S B U D is established in. Option देख लेते हैं। Option A is 1982, option B is 1983, option C is 1984 and सॉरी गलत मिस्टेक प्रिंट हो गया है, ऑप्शन डी इज 1985 मान लेते हैं हम इसको, ठीक है। So the right answer is option B 1983, यानी 1983 उन्नीस सौ तिरासी में नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर एंटरप्रेन्योरशिप की जो थी स्थापना की गई थी। करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। ICT initiative digital platform of farmers field used to provide expert advice, अर्थात विशेषज्ञ सलाह प्रदान करने के लिए उपयोग किए जाने वाले जो आईसीटी की डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसकी पहल, एडवाइस कौन करता है, उसकी पहल कौन करता है। ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पर। Option A is M Kisan, option B is Krishi, K R I S H I Krishi, option C is A K M U and option D is M K S P. So the right answer is option A M Kisan. M Kisan ये क्या है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो कि फार्मर्स को, उम, सलाह प्रदान करता है विशेषज्ञों के द्वारा। क्लियर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 और लास्ट क्वेश्चन की। So the last question is what percentage we found remember when see, अर्थात जब हम देखते हैं तो हमें कितना प्रतिशत याद रहता है आफ्टर 24 आवर, 24 घंटे के बाद। तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A is 10%, option B is 20%, option C is 30% and option D is 50%। So the right answer is option C 30%। अर्थात जब हम किसी चीज़ को देखते हैं तो उसका लगभग 30% हमको याद रहता है 24 घंटे के पश्चात। और ये जो अवधारणा है वो किसके द्वारा दी गई है, वो दी गई है ईगरडेल। ईगरडेल नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने ये अवधारणा <clears throat> दी थी। उनकी अवधारणा को हम क्या कहते हैं, कॉन ऑफ एक्सपीरियंस, और जिसको मॉडिफाई किया गया था शेल के द्वारा 1989 में। शेल के द्वारा एट, 1989 में मॉडिफाई किया गया था, जो अवधारणा कॉन ऑफ एक्सपीरियंस के नाम से ईगरडेल के द्वारा दी गई थी। तो ईगरडेल को हम कॉन ऑफ एक्सपीरियंस का फादर कह सकते हैं। और उसके अकॉर्डिंग क्या था कि जब आप किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो 10% आपको याद रहता है, यदि आप किसी चीज़ को, अ, सुनते हैं तो 20% याद रहता है, यदि आप किसी चीज़ को देख रहे हैं तो 30% याद रहेगा, यदि आप किसी चीज़ को सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं तो आपको 50% याद रहेगा, और यदि आप किसी चीज़ को कह रहे हैं सेइंग, तो उसे हम कहेंगे कि सत्तर प्रतिशत हमें उसका याद रहता है या नाइन्टी परसेंट याद रहता है। कब? जब हम किसी चीज़ को बोलें भी और करें भी। ठीक है, सेइंग एंड डूइंग अगर दोनों काम हो रहे हैं तो नाइन्टी परसेंट हमको याद रहता है। और ये जो चीज़ है वो किसके द्वारा दी गई थी? ईगरडेल के द्वारा। ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं? Cone of experience. Clear? So this is the last question. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यदि आपका कोई सुझाव या सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, अथवा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप अवश्य ज्वाइन कर लें ताकि इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप वहां से डाउनलोड कर सकें। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।